टिप टिप बरसा पानी, दिल को आल्कीन की याद, लात मारे ऑक्सीजन लात मारे, राइट। दुनिया चाहे जो भी कर ले हमको करना प्यार। करीना को पहले बेस में डुबोया, फिर एसिड में डुबोया। बिजली गिराने मैं हूं आई, कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा। 10 सेकेंड में पूरा सेंटेंस आप याद कर लेंगे। वो स्मिथ क्या करता है कि भाई फिनाइल के साथ सोडा मिक्स कर। Hello students, welcome to creative chemistry. तो बच्चों आज जब हम इस सेशन में डिस्कस करने जा रहे हैं chapter number 11 alcohol phenol ether का वन शॉट। मतलब बच्चों जितनी भी most IMP most IMP 3 4 marks वाली जो भी हमारी लॉन्ग थियरीज है, बस वो सारी थियरी का लॉजिक, उनको कंसेप्चुअल कैसे समझा जाए, वो सारी टेक्निक, उसका मैकेनिज्म और उससे मेन सबसे बढ़िया चीज उसको याद रखने की एक बढ़िया सी ट्रिक। मतलब यार बच्चों ये जो भी सेशन आई थिंक मतलब एक घंटे जता जो भी सेशन होने वाला है, वो सेशन इतना जबरदस्त पूरा बॉलीवुड मसाला मतलब चैप्टर बना, ऐसा समझ लो। मतलब इतना बॉलीवुड इसमें भर भर के डाला, इतनी जबरदस्त याद रखने की सारी टेक्निक मैंने आपको हर जगह पर बताई है। तो बस मेरी ये कोशिश है कि बस एक ही वीडियो बच्चे देखे तो चैप्टर नंबर 11 में कंसेप्चुअल लेवल पर और उनको याद करने के लेवल पर इतना फनी मतलब लेक्चर बनाया है, तो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, बहुत ही मजा आएगा। तो सबसे पहले बच्चों इस सेशन में हम स्टार्ट करते हैं। हमारा जो सबसे पहली मोस्ट आईएमपी जो थियरी है यहाँ पर, preparation of alcohol from alkene. जो अल्कोहल की प्रिपरेशन है उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट ये है। और यहां पर जो टॉपिक है हमारा बाय एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन। तो एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन के बच्चों आप देखेंगे तो ये जनरल रिएक्शन है कि भाई ये हमारा अल्कीन है और अगर हमारा H2O है तो H2O में बच्चों ऐसे बॉन्ड ब्रेक होता है, H plus OH minus, obviously H plus हमारा यहां पर जाएगा, OH समझ लो मेरा यहां पर गया, तो ये मेरा प्रोडक्ट फॉर्म हो चुका है। लेकिन एक्चुअल में बच्चों जो देखने में जो एक, एक स्टेप में ये रिएक्शन हो रहा है, एक्चुअली में ये कोई चीज एक स्टेप में नहीं होती है। मैकेनिज्म का मतलब ही होता है कि भाई बैकग्राउंड की जो प्रोसेस है, राइट, तो बैकग्राउंड की जो सारी प्रोसेस है उनको समझ में कैसे आए, अच्छी तरह से कैसे समझा जाए और उसको कैसे अच्छी तरह से याद रखा जाए, उसकी बढ़िया सी एक या टेक्निक बनाई, आप खुश हो जाएंगे। सबसे पहला बच्चों जो आपका स्टेप है वहां पर हम थोड़ा पहले आपको लॉजिकली समझा देता हूं कि भाई यहां पर सबसे पहले आपका स्टेप है प्रोटोनेशन ऑफ अल्कीन। यार आपको अल्कीन का जो प्रोटोनेशन करना है, मतलब हमारा जो H2O है, हमने एसिड लिया है, टॉपिक का टाइटल ही क्या है, बहुत सारी चीजें बच्चों हमें क्वेश्चन में ही दी होती है, हमको स्टार्ट कैसे करना है, कौन सा रिएक्टेंट लेना है, क्या प्रोडक्ट बनाना है, तो बहुत सारी चीजें हिंट, मतलब आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो उसके बेस पर भी समझ लो थोड़ा बहुत भी आप क्वेश्चन से समझ कर लिख सकते हो। आपको क्वेश्चन ही ऐसा आएगा प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल, तो प्रोडक्ट मिल गया फ्रॉम अल्कीन, तो मतलब रिएक्टेंट समझ में आ गया कि भाई अल्कीन से स्टार्ट करना है, बाय एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोलिसिस, तो एसिड कैटलाइज्ड मतलब एसिड लेना है, हाइड्रोलिसिस मतलब H2O लेना है। तो सबसे पहले हमारा देखो H2O and H plus, ये दोनों मिक्स होकर क्या फॉर्म कर रहा है, H3O plus अच्छा, अभी ये देखो अल्कीन जो हमारा, यहां से अल्कीन से हम स्टार्ट करते हैं, तो ये जो हमारा H3O plus form हुआ, यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे होती है वो समझते हैं, और उसके साथ साथ अभी कैसे इसको याद करना है वो स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो सबसे पहले देखो H2OH plus, तो इसको याद करने की एक ट्रिक हमने ऐसे बनाई है। आपने वो अक्षय कुमार का सॉन्ग सुना होगा, टिप्पू टिप्पू बरसा पानी, सुना है? हाँ, तो टिप्पू टिप्पू बरसा पानी। तो सबसे पहले हम ये जो वाला पार्ट है यहां से ये स्टार्ट करेंगे। देखो ये टिप्पू टिप्पू बरसा पानी, उसके बाद जो हमारा H plus है वहां पर हम लिखिएगा पानी में आग लगी। पानी में बच्चों क्या हुआ? आग लगी। आग लगी मतलब आप एसिड समझ लेना। तो देखो स्टार्ट H2O से करना है, टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगी। अच्छा, जो हमारा H3O plus बना उसको मैं ऐसे हार्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देता हूं, टिप्पू टिप्पू बरसा पानी, पानी में आग लगी। अच्छा, पानी में आग लगी तो अभी दिल को मतलब H3O plus को, दिल को किसकी याद आई? दिल को अल्कीन की याद आई। समझो H3O plus को अल्कीन मतलब ये जो हमारा अल्कीन है उसकी याद आई। तो सबसे पहले जो दो स्टेप है वही मेन है, टिप्पू टिप्पू बरसा पानी, पानी में आग लगी। जो दिल बना, दिल को अल्कीन की याद आई। तो अच्छा, अल्कीन की याद आई तो हम स्टार्ट करेंगे अल्कीन से। अभी हमारा जो ये H3O plus है, तो H3O plus में यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग होता है ऐसे, समझ लो यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग हुआ। ये जो पाई बॉन्ड है आपका, ये पाई बॉन्ड यहां से ब्रेक हुआ और आपका जो भी इलेक्ट्रॉन पेयर है वो यहां पर शिफ्ट होगा, तो यहां पर माइनस, यहां पर प्लस। तो बच्चों हमारा ये जो भी हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन कहां पर जाएगा? ये हाइड्रोजन कंबाइन होगा इस माइनस चार्ज के साथ, तो यहां पर हाइड्रोजन, ये हमारा कार्बोकैटायन बना। तो अक्सर यहां पर थियरी में होता है title protonation of alkene to form carbocation. तो कार्बोकैटायन फॉर्म हो गया। जो भी आपका प्रोडक्ट फॉर्म फॉर्म हुआ है उसको सिर्फ आपको यहां पर नीचे रिपीट करना है, टाइटल लगाना है nucleophilic attack of water. Ready? Step one में पानी से स्टार्ट किए, H3O plus form हुआ, वहां पर अल्कीन के ऊपर उसको अटैक हुआ, carbocation and water molecule generate हुए, उन दोनों को आपको रिपीट कर कर नीचे लाना है। अच्छा, आगे अभी आपको क्या करना है, ऑब्वियसली यहां पर कार्बन के ऊपर चार्ज कौन सा है, प्लस चार्ज। तो ये जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर है, यहां से ये वाटर मॉलिक्यूल कंबाइन होता है कार्बन के साथ और ये आपका प्रोडक्ट फॉर्म हुआ। तो ये जो है आपका प्रोटोनेटेड अल्कोहल, एक्चुअली ये अल्कोहल ही है। इस हाइड्रोजन को अगर मैं हाइड करता हूं नीचे वाला हाइड्रोजन को, तो जो भी बना वो क्या बना बच्चों, अल्कोहल। लेकिन यहां पर एक हाइड्रोजन एक्स्ट्रा है, that's why it is the protonated अल्कोहल। अच्छा, अभी ये जो प्रोटोनेटेड अल्कोहल फॉर्म हुआ उसको थर्ड स्टेप में हम रिपीट करते हैं। तो देखो, हाँ, ये प्रोटोनेटेड अल्कोहल। तो अभी आपको यहां पर एक और एक सॉन्ग है, वो आपने सुना है, आंख मारे हो लड़की आंख मारे, हाँ बस उसी गाने से हम यहां पर कनेक्ट करेंगे। देखो यहां पर ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन का already actually oxygen always two bonds form करता है, तो ऑक्सीजन का एक ये ये वाला और एक ये ऊपर वाला है, मतलब दो बॉन्ड्स तो ऑक्सीजन के फॉर्म हो गए, एक एक्स्ट्रा है। तो यहां से ऑक्सीजन हाइड्रोजन को क्या करेगा, लात मारेगा। क्या करेगा, हाइड्रोजन को नीचे की तरफ लात मारेगा। तो यहां पर सॉन्ग क्या आएगा, लात मारे ऑक्सीजन लात मारे। सॉन्ग याद रहेगा, लात मारे ऑक्सीजन लात मारे। हाँ, तो ऑक्सीजन बेचारे हाइड्रोजन को लात मारता है। अभी actually individual hydrogen H plus ऐसे एग्जिस्ट करता नहीं है, तो वो H plus obviously जिसका कोई नहीं है उसका भगवान है, मतलब ये पानी, तो H plus water molecule के साथ कंबाइन होकर क्या फॉर्म कर देगा, H3O plus. तो देखो क्विकली थोड़ा रिवाइज करते हैं जो याद करने वाले स्टेप है। आपको जब ये बाय एसिड कैटालाइज आए तो सबसे पहले बच्चों कौन सा सॉन्ग गाना है आपको, टिप टिप बरसा पानी, याद आया वो सॉन्ग? यस। तो बस टिप्पू टिप्पू बरसा पानी, फिर पानी में क्या होता है, आग लगती है। आग लगी तो दिल को किसकी याद आई, दिल को अल्कीन की याद, तो दिल को अल्कीन की याद आई। तो आपका ये स्टेप होगा। यहां से जो भी आपका H3O plus है उसका दो पार्ट है, H plus and H2O। H छोटा है तो H पहले जाएगा, वाटर मॉलिक्यूल सेकंड स्टेप में जाएगा। ये जो भी आपका कार्बोकैटायन फॉर्म होता है वहां पर नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, लात मारे ऑक्सीजन लात मारे, वो गाना सुना ना, बस आपको बस फर्स्ट स्टेप में टिप्पू टिप्पू पानी बरसाना है और लास्ट स्टेप में लात मारना है। तो आपका ये थ्री मार्क्स का जो भी थियरी है वो मोस्ट आईएमपी पार्ट है, और फाइव मिनट फाइव मिनट में आपका ये थ्री मार्क्स का जो भी थियरी वो याद हो गया, राइट। तो ये सारी चीजें लिख लेना, याद कर लेना। चलिए आगे नेक्स्ट और एक आईएमपी की थियरी की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों भी एक नेक्स्ट मोस्ट आईएमपी थियरी आपका डाउ प्रोसेस। तो डाउ प्रोसेस थोड़ा वैसे देखा जाए तो इजी है, लेकिन बच्चों को अक्सर क्या होता है कि वो स्टार्टिंग ही बच्चे भूल जाते हैं। तो कैसे स्टार्टिंग याद करना है, कैसे स्टेप याद करना है, एक ही मिनट में पूरी थियरी आपको याद करवा दूंगा। पहले इसका थोड़ा लॉजिक समझ लेते हैं कि आप क्लोरोबेंजीन से स्टार्ट करें, टू NaOH है, तो इसका एक्चुअली में बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे होता है। तो देखो दो NaOH है बच्चों, तो ऐसे बॉन्ड ब्रेकिंग लॉजिक समझ लो पहले। Na plus OH minus, एक मॉलिक्यूल का बॉन्ड ब्रेकिंग ऐसे करो, दूसरे एक मॉलिक्यूल का बॉन्ड ब्रेकिंग आप ऐसे करो, समझ रहे हो, NaO minus and H plus. अच्छा अभी सबसे पहले देखो यहां पर Na plus, अगर यहां से बॉन्ड ब्रेक होती है तो ये Cl minus हुआ, तो ये Na plus and Cl minus बच्चों क्या है, मैं इसको लैला मजनू कहता हूं, राइट। दुनिया चाहे जो भी कर ले हमको करना प्यार, मतलब ये दोनों तो निकल ही जाते हैं, तो NaCl हो गया।
अच्छा, अब एक और चीज याद करो कि ऑलवेज जहां पर भी OH माइनस बनता है तो सबसे पहले वो किसको ढूंढता है? H प्लस को। तो यहां से ये दोनों कंबाइन होकर क्या बन गए? H2, तो वो भी निकल गया। अभी बचा क्या आपका बच्चों? ONA। यहां पर बॉन्ड ब्रेक हुई थी, कार्बन पर प्लस चार्ज था, तो ऑब्वियसली सॉरी क्लोरीन पर प्लस चार्ज था, तो कार्बन क्लोरीन पर माइनस चार्ज, तो कार्बन पर प्लस चार्ज था, तो ये प्लस चार्ज वाला कार्बन के साथ ये O Na minus वाला पार्ट कनेक्ट होकर आपका बनता है सोडियम फिनॉक्साइड। जो भी सोडियम फिनॉक्साइड बना, नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है क्योंकि एग्जाम में आपको दिया हुआ है preparation of phenol by Dow process, तो आपको लास्ट में एंड में क्वेश्चन में दिया कि फिनॉल बनाना है, तो फिनॉल में और इसमें दोनों में फर्क क्या? Na, अगर Na को रिमूव करना है तो क्लोरीन को मतलब HCl ऐड करो तो निकल जाएंगे, समझ रहे हो नहीं? देखो यार O माइनस Na प्लस, समझ रहे हो? तो Na प्लस को निकालना है तो चाहिए क्या? Cl माइनस. राधे राधे करो चले आएंगे गिरधारी, है ना। तो मतलब Na प्लस को निकालना है तो सामने क्लोरीन ऐड करो, Na प्लस Cl माइनस क्या है? लैला मजनू निकल जाएंगे, तो बचा क्या यहां पर? H यहां पर ज्वाइंट हो जाएगा। अच्छा, अभी एक मिनट में इस थियरी को याद कैसे करना है वो सिखा देता हूं। रिवाइज तो मैंने समझा दिया, करवा दिया आपको। अच्छा बच्चों, इसको याद कैसे करना है, तो याद करने के लिए एग्जाम में आपको दिया है preparation of phenol by Dow process, yes और नो? यस। तो देखो ये आज जो भी आपका दिया हुआ है डाउ प्रोसेस, ये आपका डाउ प्रोसेस, ये जो टाइटल है, तो ऑब्वियसली मैं टाइटल से स्टार्ट करता हूं। देखो डाउ मतलब यहां से आप ऐसे याद करेंगे, डाउ को आप कनेक्ट करो डव साबु के साथ। किसके साथ? डव साबु के साथ। हाँ, साबुन देखा ना, डव आता है। अच्छा, तो डव साबुन स्टार्ट कैसे करते हैं? डव साबुन की जो एड है, डव सोप की जो एडवर्टाइजमेंट है, ऐसा याद करो कि वहां पर कौन होता है? करीना। क्लोरीन मतलब करीना। कौन? करीना। डव साबु के एड में कौन आता है भाई? करीना। अच्छा, अभी डव साबु खूबसूरती के लिए, तो डव साबु के एड में क्या दिखाते हैं? तो भाई आपको ये दिखाते हैं, देखो ये दो स्टेप्स आप यहां पर याद कर लेना। करीना को, किसको? करीका, करीना को सबसे पहले बेस में डुबोया, व्हाइट बनाना ना फेयरनेस के लिए, फिर उसके बाद एसिड में डुबोया। ओके, याद कैसे करेंगे? करीना को NaOH बेस में डुबोया, उसके बाद HCl में डुबोया। तो याद कर लोगे बच्चों, बस इतने से आपका जो भी डाउ प्रोसेस से मीन समझ लो बच्चों, आपको डाउ प्रोसेस आपने बहुत बार शायद पढ़ा होगा, मैंने भी आपको समझाया। तो थियरी जनरली बच्चों को याद, मतलब ऐसे कंसेप्चुअल आपको समझ में आता है, लेकिन स्टार्टिंग याद नहीं आता कि भाई डाउ प्रोसेस में स्टार्टिंग कहां से करें। सर एक बार स्टार्टिंग याद करवा दो, पूरा थियरी फोड़ देंगे। तो स्टार्टिंग डाउ मतलब डाउ, डाउ साबु के एड में, तो याद कैसे करेंगे? देखो डाउ साबु के एड में कौन आता है? करीना। तो अच्छा उसको क्या करना है, करीना को पहले बेस में डुबोया, फिर एसिड में डुबोया, मतलब पहले बेस के साथ रिएक्शन करो फिर एसिड के साथ रिएक्शन करो, बाकी प्लस माइनस प्लस माइनस कैसे करना है, फिनॉल लास्ट में बनाना है, वो सारी चीजें तो क्वेश्चन में दी है और आपको थोड़ा बहुत प्लस माइनस तो आता ही होगा। तो बस मेन स्टेप आपके ये है। अच्छा तो ये थियरी भी आपको याद हो गई। इसके बाद और एक हमारी बॉलीवुड की एक्ट्रेस है, वो हमें नेक्स्ट जो क्यूमिन प्रोसेस है वहां पर वो हमें वो हेल्प करेंगे। अच्छा क्यूमिन प्रोसेस में सबसे बढ़िया डेंजर वाला जो पार्ट है ना, वो सबसे पहले याद करो क्यूमिन। अच्छे अच्छे बच्चों को क्यूमिन बनाना नहीं आता है, इसका नाम है आइसोप्रोपाइल बेंजीन, वो आपको याद करना पड़ेगा। तो आपको बेंजीन रिंग के ऊपर C H three C H C H three, बहुत सारे मैंने मेरे वीडियोस में एमसीक्यू वाला जो पार्ट है वहां पर बहुत जगह पर मैंने सिखाया हुआ है कि भाई आपका जो आइसोप्रोपाइल मतलब ये जो पूरा पार्ट है वो आइसोप्रोपाइल पार्ट है। तो क्यूमिन में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आइसोप्रोपाइल से, उसके बाद हमें श्रीदेवी जी हेल्प करती है। कैसे? क्यूमिन प्रोसेस में श्रीदेवी ऐसे हेल्प करती है। श्रीदेवी का आपने गाना सुना है, बिजली गिराने मैं हूं आई, कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा। तो फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, हवा हवाई, यस। तो यहां से O2 जो आपकी एयर है, तो यहां पर हमें हेल्प कर रही होगी कौन? श्री देवी। कौन सा सॉन्ग है? हवा हवाई, याद रहेगा, बिजली गिराने में आई हूं मैं हूं हवा हवाई। तो सबसे पहले आपको O2 यहां पर ऐड करना है कार्बन एंड हाइड्रोजन के बीच में। चलिए दो ऑक्सीजन ऐड हो गए, अच्छा हो गए। अभी बस नेक्स्ट पार्ट आपका खत्म। यहां पर भी श्रीदेवी हो को कैटरीना हो जो भी है उसको पहले एसिड में अगर डुबाएंगे ना, हाँ तभी उनकी फेयरनेस बढ़ेगी। मतलब इस रिएक्शन में डाउ क्यूमिन दोनों में लास्ट स्टेप में आपको एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करना है। और यहां से देखो बच्चों आपको ऐसे इतना बॉक्स बनाना है, इतना पार्ट भाई साहब यहां से आपको रिमूव करना है। कौन सा? C H three C O C A three, ये रहा देखो C A three C O C A three. बाकी का जो भी OH वाला पार्ट है उसे बेंजीन रिंग पर डायरेक्टली आप ऐड कर देंगे तो आपका बन जाएगा फिनॉल। समझ रहे हो, टॉपिक याद हो गया। और ये जो है आपका एमसीक्यू पार्ट के लिए भी या जेई नीट जो भी आपके एग्जाम है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई क्यूमिन प्रोसेस में साइड प्रोडक्ट में क्या जनरेट होता है। तो यहां पर जो जनरेट होता है C A three C O C H three, इसे कहा जा सकता है एसीटोन या प्रोपेन टू ऑन और प्रोपेनॉन। याद हो गया। तो बच्चों डाउ प्रोसेस में हमें कौन? करीना थी। यस, करीना को क्या करना है, पहले बेस में फिर एसिड में डुबोना है। और यहां पर हवा हवाई कौन है? श्रीदेवी हमें हेल्प करेगी। तो श्रीदेवी को फिर लास्ट स्टेप में जो कि इसमें एसिड में उसको भी डुबाना है। ओके बच्चों, तो चलिए अभी और एक नई बढ़िया सी थियरी है, उसको भी बस इसी तरह से बॉलीवुड मसाला स्टाइल से हम याद करते हैं। अभी हमारा नेक्स्ट पार्ट आया डिहाइड्रेशन। यहां पर हमें अक्षय भाई साहब जो बॉस मूवी का डायलॉग है ना वो हेल्प करेगा, अपने को का अपने को तो सिर्फ पानी निकालना है, है ना। तो अभी अक्षय कुमार हमें यहां पर कैसे हेल्प करेंगे, देखो बच्चों ये जो भी हमारा प्रोसेस है टाइटल में ही बच्चों दिया है डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। तो अल्कोहल से स्टार्ट करना है और वहां से डिहाइड्रेशन करना है। तो ऑब्वियसली देखो यहां पर समझ लो ये वाला कार्बन है, यहां से OH निकाल रहे हो, यहां से H, तो अपने को क्या, अपने को तो सिर्फ पानी निकालना है, है ना। हाँ, तो बस यहां से H2O molecule remove हो चुका है। लेकिन यहां पर जो देखने में जितना इजी लग रहा है कि भाई अपने को अपने को तो पानी निकालना है, उतना इजी नहीं होता, थोड़ा वो डिफिकल्ट है। तो मतलब इसका मैकेनिज्म है, मैकेनिज्म क्या है वो स्टेप बाय स्टेप मैकेनिज्म भी हम समझते हैं, राइट। जो हमने बच्चों सबसे पहले स्टार्टिंग में एक मैकेनिज्म पढ़ा था, बस उस, उसके तरह कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा पार्ट सेम सेम ही चलेगा यहां पर भी। तो देखो हम यहां पर एज ए एग्जांपल इथेनॉल से स्टार्ट करते हैं। प्रिपरेशन ऑफ, एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकते हैं, preparation of ethene from alcohol by dehydration और explain the dehydration of ethanol, ऐसा भी आपको पूछ सकते हैं। तो देखो यहां पर इथेनॉल से स्टार्ट करते हैं, टेम्परेचर आपको लेना है 443 केल्विन, आपका यहां पर अल्कीन बनेगा। तो इसका मैकेनिज्म क्या है वो समझते हैं। चलिए सबसे पहले फॉर्मेशन ऑफ प्रोटोनेटेड अल्कोहल। सबसे पहले बच्चों आपको क्या फॉर्म करना है, प्रोटोनेटेड अल्कोहल। मैं आपको थोड़ी एक चीज डिटेल में समझा दूं, बहुत सारे टीचर्स ने आपको नहीं समझाई होगी। ये देखो बच्चों, ये जो यहां पर OH रहता है ना, ये वाला, हाँ, ये आपका बच्चों है पुअर लिविंग ग्रुप। क्या है वो? Poor leaving group. इसका मतलब ये है कि अगर आप एनर्जी दे रहे हो, एसिडिक मतलब एसिडिक मीडियम नहीं है और आप एनर्जी दे रहे हो, और ऐसे भी ये जो बॉन्ड है कार्बन ऑक्सीजन, ये ब्रेक होकर OH जो रिमूव करने की प्रोसेस है वो काफी डिफिकल्ट है। OH इतना इजीली जल्दी यहां से निकलता ही नहीं है। That's why we are calling it poor leaving group. अच्छा, अभी जेई नीट में एक पार्ट है कि भाई जो भी पुअर लिविंग ग्रुप्स रहते हैं उनको स्ट्रॉन्ग लिविंग में कन्वर्ट करना है, तो मेक that solution acidic, मतलब उसको एसिडिक बनाओ। तो हमने एसिड लिया, तो H plus जो भी है ऑब्वियसली ऑक्सीजन के पास नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर है, तो वहां पर कनेक्ट होकर आपका फर्स्ट ऑफ ऑल ये फॉर्म होता है प्रोटोनेटेड अल्कोहल, और इसे यह भी कहा जा सकता है ऑक्सोनियम आयन। अच्छा, जो भी प्रोटोनेटेड अल्कोहल फॉर्म हुआ उसे रिपीट करो। एंड नेक्स्ट स्टेप है बच्चों, यहां से देखो क्या हो रहा है, ये फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन, मतलब यहां से ये वाली बॉन्ड आपकी ब्रेक हो रही है, पूरा H2O molecule यहां से निकल गया, आपका कार्बोकैटायन फॉर्म हो गया। तो एक्चुअली रिमूव करना था मुझे OH, लेकिन OH बच्चों कैसा था, पुअर लिविंग।
तो मैं आपको याद करवाने के लिए टेक्निक बता दूं कि बच्चों आप लोगों ने कुछ बहुत ही बड़े बोट वगैरह होते हैं उसमें एक एंकर रहता है, आपको याद है? हाँ, जहां पर भी जब लास्ट में आ, मतलब बोट को लाना होता है तो वो एंकर ऐसे करके वो ओशन में फेंकते हैं और नीचे कहीं पर वो जो फंस जाता है, आपने एंकर देखा होगा, ऐसे कुछ होता है। तो देखो ऐसा समझ लो कि भाई हमने एक डोरी के साथ, समझ एक रस्सी के साथ हमने H plus को बांध दिया है यहाँ पर, और ऐसे ऐसे घुमा कर ये डाला और फंस गया ऑक्सीजन के गले में। कहां पर? यस, इस रस्सी के साथ हमने आगे क्या बांधा हुआ है, H plus. H plus को ऐसे मैंने घुमाया, मतलब कि वो एक इस तरह का हुक टाइप का है, तो मैंने इसको घुमाया और ऐसे करके फेंका, कहां पर फंस गया? ऑक्सीजन के गले में, बराबर फंस गया। अभी खींचो तो ये पूरा OH मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के साथ निकल जाएगा। मतलब ये फर्स्ट स्टेप में आपको याद रखना है कि फर्स्ट स्टेप में आपको रस्सी में क्या करना है, हाइड्रोजन को बांधकर फेंकना है, ऑक्सीजन के गले में फंसाना है। एंड नेक्स्ट स्टेप में जैसे ही मछली फंस गई उसमें खींचो तो ये OH आपका मछली की तरह निकल जाएगा, तो ये H2 गया, बना क्या आपका कार्बोकैटायन। मतलब कि भाई अपने को का पानी निकालना है तो पानी निकालने में भाई OH तो सबसे पहले निकल गया इस वाले कार्बन से। अब ये जो सेकंड वाला कार्बन है वहां से आपको क्या रिमूव करना होगा, हाइड्रोजन। तो चलिए अभी लास्ट थर्ड स्टेप जो है वो देख लेते हैं, formation of ethene by elimination of proton. देखो क्या लिखा है, एलिमिनेशन ऑफ प्रोटॉन। प्रोटॉन मतलब बच्चों H plus, क्या होता है H plus. तो ये देखो ये आपका जो भी कार्बोकैटायन फॉर्म हुआ था, अभी यहाँ वन टू थ्री इन तीनों में से कोई भी हाइड्रोजन आप रिमूव करेंगे तो चलेगा। समझ लो हम भाई यहां से ये बॉन्ड ब्रेक करते हैं तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन के ऊपर प्लस चार्ज बनता है, कार्बन के ऊपर माइनस चार्ज, तो ये H plus निकल गया। ये जो भी इलेक्ट्रॉन पेयर है वो यहां पर डबल बॉन्ड फॉर्म होने में यूज हो गई। अच्छा, इसके आगे वाला जो स्टेप था यहां पर, ये देखो यहां पर लिखा था it is a slowest step. बच्चों कैसा स्टेप है ये? Slowest step and hence it is the rate determining step. जिन बच्चों ने केमिकल काइनेटिक्स पढ़ा हुआ है, राइट, अगर आपने केमिकल काइनेटिक्स नहीं पढ़ा या आपको नहीं पता है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूं कि भाई जनरली कोई भी रिएक्शंस इस तरह से वन टू थ्री फोर स्टेप्स में होते हैं, तो जो पूरा जो रिएक्शन है उसका जो रेट, जो उसकी स्पीड, वेलोसिटी जो भी है वो ऑलवेज स्लो स्टेप पर डिपेंड करती है। भाई साहब ये स्टेप काहे स्लो है, ये काहे फास्ट है? यहां पर तो H plus को सिर्फ जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर उसके साथ सिर्फ उसको ज्वाइंट होना है, समझ रहे हो। लेकिन यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग की प्रोसेस है, और अक्सर जहां पर बॉन्ड ब्रेकिंग की प्रोसेस होती है, कार्बोकैटायन फॉर्म होता है, तो ऑब्वियसली वहां पर जो भी रिएक्शन है वो स्लो हो जाती है। बॉन्ड ब्रेकिंग का प्रोसेस है ना, तो एनर्जी ज्यादा लगती है, समझ रहे हो। फॉर्मेशन में ज्यादा एनर्जी लगती नहीं है। कहां पर भी किसी भी जगह पर अगर हस्बैंड वाइफ का डाइवोर्स करवाना है तो वो प्रोसेस बहुत लंबा चलता है, चार छह महीने, एक साल, दो साल भी चल सकता है। लेकिन अगर डाइवोर्स की जगह पर मैरिज करना हो तो वो तो किसी भी मंदिर में जाकर भी कर सकते हो, कोर्ट में जाकर भी पांच दस मिनट में, एक घंटे में उस प्रोसेस को खत्म। Bond formation process is a easy and fast process. Bond breaking अगर एक बार बॉन्ड फॉर्म हो चुका है उसको ब्रेक करना है तो थोड़ा टाइम ज्यादा लगता है। तो इस एग्जांपल से आप याद कर पाएंगे कि भाई ये स्टेप आपका स्लो है, that's why it is the rate determining step. Okay, and the third step is this formation of ethene. कैसे? By elimination of proton. तो यहां पर बच्चों तीन स्टेप हुए। सबसे पहला जो स्टेप था वो स्टेप देखो तो आपको थोड़ा मेन मेन स्टेप्स याद करें। सबसे पहले प्रोटोनेशन आया, formation of protonated alcohol. Protonation का मतलब ये होता है कि H plus मतलब प्रोटोन यहां पर ऐड होता है, तो फर्स्ट स्टेप प्रोटोनेशन। तो हमारी जो सबसे पहली वाली थियरी थी बाय एसिड कैटलाइज, वहां पर भी आप याद करो सबसे पहले प्रोटोनेशन का ही प्रोसेस था, तो यहां पर भी सबसे पहले प्रोटोनेशन। फिर वहां पर जो सेकंड स्टेप था आप उसको रिवाइज करके टेक्स्ट बुक पैम्पलेट में भी देख सकते हैं। वहां पर सेकंड स्टेप था आपका न्यूक्लियोफिलिक अटैक, तो यहां पर आपका सेकंड स्टेप है फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। आपको साथ साथ इस तरह से प्रिपेयर करना है ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाए, सारी चीजें मिक्स ना हो जाए। बहुत सारे बच्चे ऐसे कंप्लेन करते हैं कि सर घर पे पढ़ते सब कुछ याद होता है, एग्जाम में जाकर सब कुछ मिक्स हो जाता है। यस, मिक्स होने की मतलब बहुत सारी चीजें ऐसी कि जो मिक्स ना हो, टेक्निक तो मैंने बता दी कि भाई आप वो टिप्पू टिप्पू बरसा वाला सॉन्ग याद कर लो। फिर उसके बाद हमारी हेल्प एक जगह पर करीना ने कर दी थी, एक जगह पर श्रीदेवी ने हमारी हेल्प कर दी थी। यहाँ पर इस थियरी में भाई अक्षय कुमार हमारी हेल्प कर रहे हैं, अपने को अपने को सिर्फ पानी निकालना है। तो बस ऐसे ऐसे डायलॉग्स आप याद करो ताकि आप इजीली एग्जाम में याद कर पाए। यार एग्जाम का जो प्रेशर होता है ना, बोर्ड एग्जाम का या कोई भी आपके एग्जाम्स हो, तो एग्जाम का प्रेशर टेंशन इतना इतना ज्यादा हो जाता है, वो एटमोस्फियर क्लासरूम का ऐसा होता है कि आप कुछ याद करने की कोशिश करो उस वक्त याद नहीं आता, लेकिन उस वक्त आप लॉजिकली शायद नहीं लिख पाएंगे, लेकिन ये जो सारी टेक्निक है, जो सारे सॉन्ग है ना, उस सॉन्ग के बेस पर आप याद कर लेंगे, हाँ ये वीडियो मैंने देखा था, सर ने कुछ इस तरह से पढ़ाया था। तो बस इस चीजों से आप बहुत ही शॉर्ट टाइम में सारी चीजें याद कर पाएंगे, राइट। तो ये हो गया। इसके बाद अभी आगे देखो, वहां पर भी लास्ट स्टेप था आपका क्या, याद करो वहां पर यस डीप्रोटोनेशन। तो यहां पर भी लास्ट स्टेप क्या, एलिमिनेशन ऑफ प्रोटॉन। एलिमिनेशन बोलो या डीप्रोटोनेशन बोलो, दोनों का मतलब सेम होता है। ओके, चलो अभी आगे बढ़े। हाँ, अभी और एक बढ़िया सी थियरी हम याद करेंगे, सुपर्ब। वो जेठालाल कहता है ना जबरदस्त टेक्निक, हाँ बस वो जबरदस्त टेक्निक से आपको याद करवा देंगे। कॉल्बे स्मिथ रिएक्शन, पहले लॉजिकली इसको समझ लेते कि भाई कहां से कैसे रिएक्शन होता है, प्लस माइनस बॉन्ड ब्रेकिंग सारी चीजें। उसके बाद एक सेंटेंस आपको याद करवा दूंगा, सिर्फ 10 सेकंड में आप इस थियरी को याद कर लेंगे, राइट। तो देखो सबसे पहले सिंपल सभी बच्चों को आता है भाई, OH में bond breaking O minus H plus होता है, NaOH में Na plus OH minus होता है। तो ऑब्वियसली OH माइनस ऑलवेज किसे ढूंढता है, H plus को। तो ये यहां से निकल गया माइनस, मतलब H2 remove हो गया, Na यहां पर कनेक्ट होकर बहुत ही वेल फेमस है सोडियम फिनॉक्साइड। इसके बाद ये जो CO2 and H plus वाला जो दो स्टेप है, यहां पर आप याद करने के लिए ऐसे करो, C ऑक्सीजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन, ये पूरा पार्ट याद करने के लिए हम ऐसा दिखा देते हैं आपको कि यहां पर कनेक्ट होता है। ये याद करने की टेक्निक है, मैकेनिज्म आपको नहीं सिखा रहे, बहुत सारे वीडियोस इतने अवेलेबल हो गए जहां पर आपको मैकेनिज्म बहुत ही डिटेल में समझना हो तो आप डिटेल में समझ सकते हो।
आपके क्लासरूम में रेगुलर बहुत जगह पर टीचर्स ने आपको पढ़ाया होगा। बाकी मैकेनिज्म की जगह पर अभी तो हम इसको वन शॉट में कैसे जल्दी जल्दी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करें, याद करें, वो सारी टेक्निक समझ रहे ताकि एग्जाम में अच्छे से नंबर्स ला पाए। तो CO2 and H plus यहां पर कनेक्ट होकर आपका बनता है COOH, राइट। ओके, इस थियरी के बच्चों टाइटल क्या है? कॉल्बे स्मिथ। तो हम यहां से एक वर्ड पकड़ते हैं, ये जो आपको वर्ड दिया है इसे हम ऐसे ऐसे लिखते हैं स्मिथ। एक बच्चा है स्मिथ नाम से। अच्छा, स्मिथ क्या किया है? तो स्मिथ ने फिनाइल में, जो भी हम फिनॉल है बट इसे याद करने के लिए स्मिथ ने फिनाइल के साथ सोडा मिक्स करके पी लिया। सेंटेंस याद रहेगा, स्मिथ ने क्या किया? फिनाइल के साथ सोडा, सोडा भी क्यों लिखा? NaOH को बच्चों कॉस्टिक सोडा कहते हैं। अगर आपको सोडा याद नहीं करना है तो यहां पर आप बेस भी याद कर सकते हैं कि भाई फिनाइल के साथ बेस, लेकिन ये सुनने में ये अच्छा लगता है, आगे सेंटेंस वही सेट इसमें अच्छा होता है कि भाई स्मिथ फिनाइल को सोडा के साथ मिक्स करके पी गया। भाई सोडा अंदर जाती है तो क्या होता है? देखो CO2 and H plus, जो सोडा अंदर गई ऐसे गैस बाहर आती है, तो सोडा अंदर तो गैस बाहर, और हमारा क्या क्योर होता है, मतलब क्या इससे अच्छा होता है, तो हमारी एसिडिटी है वो कम होती है। तो देखो ये ऐसे लिखते हैं, सोडा अंदर गैस CO2 and acidity बाहर। मतलब कि देखो आप ऐसे याद करो, जो भी एक मिनट में, मतलब ये दस सेकंड में पूरा सेंटेंस आप याद कर लेंगे। ये देखो स्मिथ, जो कॉल्बे स्मिथ रिएक्शन है बच्चों, तो जो स्मिथ नाम का जो एक बच्चा है वो स्मिथ क्या करता है कि भाई फिनाइल के साथ सोडा मिक्स करके पी लेता है। भाई जैसे सोडा अंदर गई तो गैस एंड एसिडिटी आपकी बाहर आ गई। तो गैस एंड एसिडिटी से आपको याद हो जाएगा कि भाई यहां पर एरो पर CO2 and H plus लिखना है। उसके बाद वाला स्टेप मैंने आपको याद करवा दिया है कि भाई CO2 and H plus इसको आप यहां पर लगाकर इजीली COOH में इसे कन्वर्ट कर सकते हो, राइट। यहां पर ON है, मुझे भी पता है, लेकिन आपको याद करने के लिए आप सबको पता है कि भाई कॉल्बे स्मिथ रिएक्शन में आपका फाइनली फॉर्म होता है सैलिसिलिक एसिड, और सैलिसिलिक एसिड जो भी आपका बनता है यहां पर OH और यहां पर आपका क्या हो जाता है COOH। तो इस सेंटेंस से आप इजीली ये मोस्ट टाइम भी जो भी थियरी आप उसको याद कर लेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट थियरी के लिए।
चलिए अभी आया रीमर टीमान। इस रीमर टीमान को यार बढ़िया से टेक्निक से आपको याद करवा देंगे, पहले लॉजिकली समझते हैं। देखो भाई जैसे अभी हमने आगे किया था उसी तरह से OH में O माइनस H प्लस, और मुझे क्या चीजें आती है भाई, तो बच्चे कहते हैं सर मुझे ये Na प्लस आता है, OH माइनस आता है। तो इतने पार्ट का देखो OH माइनस H प्लस, सबसे पहले क्या रिमूव हुआ, H2O, Na था वो ऑक्सीजन के साथ जाकर बैठ गया, बैठ गया। अभी बच्चों आपका जो क्लोरोफॉर्म है उसको मैं ऐसे रिप्रेजेंट करता हूं, देख लो आ, हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कार्बन, उसके साथ ये इसका एक, चलो भाई ये हाइड्रोजन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन और ये क्लोरीन। तो आप ऐसे करो, यहां से हाइड्रोजन और एक ये क्लोरीन, क्या रिमूव हुआ, माइनस HCl। बाकी भी पार्ट क्या बचा, CH और Cl2, ये CH Cl2 हो गया। अभी यहां पर आगे बैलेंस करने के लिए मैं यहां पर 2 ऐड करता हूं, ताकि यहां से दो Na दो Cl, मैंने अभी अभी आपको याद करवाया था। क्लोरीन को रिमूव करना है या सोडियम को रिमूव करना है, तो वो सेंटेंस मैंने याद करवाया था आपको, राधे राधे करो चले आएंगे गिरधारी। बस वैसे ही इसको रिमूव करना है तो सोडियम को याद करो, सोडियम को रिमूव करना है तो क्लोरीन को याद करो। तो यहां आपका क्या रिमूव हो गया, minus two moles of NaCl। अभी दो OH बचे बच्चों, अच्छा दो OH को मैं ऐसे लिखता हूं, देखो ये आपका OH माइनस, ये दूसरा आपका OH माइनस। तो देखो यहां से इतना पार्ट, ये जो पार्ट है वो मिलकर आपका बनता है H2O, ऐसा समझ लो। तो और एक चीज रिमूव होती है माइनस H2O, और अभी बचा क्या, एक ऑक्सीजन, तो CH, और वो जो ऑक्सीजन अकेला दूर खड़ा हुआ है तो कार्बन हाइड्रोजन क्या कहते हैं भाई, तो अकेला क्यों खड़ा, आज साथ में मिलकर पार्टी करते हैं। तो साथ में मिलकर पार्टी करने मतलब CHO हो गया। अभी बच्चों देखो यहां पर लास्ट स्टेप में इसको क्या बनाते हैं, एसिडिक। किसको रिमूव करना है, सोडियम। सोडियम को रिमूव करना है, क्या, राधे राधे करो चले आए, मतलब इसके साथ आपको एक क्लोरीन होता है, लिखते नहीं है, वो कहता है ना होता सबके पास है दिखाता कोई नहीं है। बस इसी तरह से H प्लस Cl माइनस, तो Na एंड Cl दोनों यहां पर क्या बनेंगे, NaCl। ओके, अभी बचा क्या आपका H प्लस ऑक्सीजन के ऊपर माइनस, तो ये यहां पर कनेक्ट हो गया, समझ रहे हो। तो ये पूरा जो चीजें हैं वो मैंने लॉजिकली बच्चों आपको समझा दी। अभी इसको याद कैसे करना है, देखो यहां से हम याद करेंगे रीमर टीमान से। एक रिमी नाम की लड़की है बच्चों, क्या कौन नाम है इसका, रिमी नाम की जो लड़की है ना, वो जो आगे स्मिथ था उससे भी डेंजर है। तो रिमी नाम की जो लड़की है वो फिनाइल के साथ भाई सोडा तो मिक्स किया उसने, लेकिन एक और बढ़िया सी चीज उसने मिक्स कर दी और वो उसने ऐड कर दिया क्लोरोफॉर्म, उसको लगा कि क्लोरोफॉर्म ऐड करने से थोड़ा स्ट्रॉन्ग पैक बना लेते हैं, राइट। तो रिमी ने फिनाइल सोडा के साथ और एक चीज क्या मिक्स कर दी, क्लोरोफॉर्म। भाई सोडा होते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता, सोडा अंदर तो गैस एंड एसिडिटी बाहर इनो की एड में जैसे जाता है, लेकिन यहां तो भाई क्लोरोफॉर्म है तो क्लोरो सोडा चला गया, लेकिन क्लोरोफॉर्म भाई गले में अटक गया। क्लोरोफॉर्म कहां पर अटक गया, गले में। कैसे इसको याद करना है, देखो ये जो भी स्ट्रक्चर है इसका, आप ऐसे खड़े हो तो देखो ये C H C L two इस जगह पर है, ये मेरा हेड इस जगह पर से मतलब गले में अटक गया। अच्छा अभी क्लोरोफॉर्म गले में अटक गया, सबको पता चला कि भाई क्लोरोफॉर्म गले में अटक गया है, तो इसको निकालने के लिए क्या करना है, और सोडा डालो। पहले थोड़ा सोडा लिया था, हाँ भाई सोडा लिया था, इसके साथ थोड़ा कम लिया था, कम से अभी काम नहीं चलेगा, और ज्यादा सोडा डालो। ज्यादा सोडा मतलब टू एन ए ओ एच। तो अभी क्या करना है, देखो यहां पर सी एच क्लोरोफॉर्म, ये स्टेप ये देखो, क्लोरोफॉर्म गले में फंस गया। क्या हुआ, क्लोरोफॉर्म गले में फंस गया। अच्छा क्लोरोफॉर्म गले में फंस गया तो इसको रिमूव करने के लिए क्या करना है, और सोडा डालो। क्लोरोफॉर्म को रिमूव करने के लिए और ज्यादा सोडा ऐड करो। रेडी, क्लोरोफॉर्म को रिमूव करने के लिए और ज्यादा सोडा ऐड करो। चलो ज्यादा सोडा हमने ऐड कर दिया। अच्छा अभी स्टमक पूरा बेसिक अल्कलाइन सोडा सोडा हो गया, सब कुछ बेस बेस। तो अच्छा उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एसिड ऐड करो। तो उसको लास्ट में न्यूट्रलाइज करने के लिए हम ऐड क्या करते हैं, एसिड ऐड करते हैं। तो देखो बच्चों इस थियरी को भी हम 10 सेकंड में कैसे याद करना एक सेंटेंस से वो देख लो कि भाई आपका रीमर टीमान रिएक्शन है बच्चों, तो रीमर टीमान रिएक्शन में टाइटल में आपको जो रीमर नाम दिया है वहां से हम एक वर्ड उठाते हैं रिमी। तो सेंटेंस क्या बनाया हमने, रिमी फिनाइल, एक्चुअली है फिनॉल लेकिन बोलने के लिए ये इजी रहता है। फिनाइल के साथ सोडा मिक्स करो, पैक को ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए फिनाइल सोडा का जो एक पैक बनाया उसको ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए साथ में क्या ऐड कर दिया, क्लोरोफॉर्म। भाई सोडा होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म कहां गले में जाकर फंस गया, अटक गया, मतलब यहां पर C H C L two इस जगह पर है, तो क्लोरोफॉर्म स्ट्रक्चर के गले में अटक गया। अच्छा तो अभी किसी से पूछा कि क्लोरोफॉर्म अटक गया है, इसको निकालने के लिए क्या करें, तो कि भाई पहले सोडा ऐड किया था, किया था, अभी और ज्यादा सोडा ऐड करो, मतलब ज्यादा सोडा मतलब टू एन ए ओ एच, और ज्यादा सोडा ऐड किया तो अच्छा क्लोरोफॉर्म तो निकल गया, लेकिन स्टमक थोड़ा बेसिक ज्यादा हो गया, तो यार उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करेंगे, एसिड ऐड करेंगे। तो बस ऐसे ही आपका पूरा सेंटेंस, ये पूरी थियरी आपकी याद हो गई। रेडी? तो सारी चीजें लिख लीजिए। चलिए फिर आगे बढ़ते, चलो अभी आगे बढ़े नेक्स्ट थियरी पर। अच्छा बच्चों चलिए अभी नेक्स्ट थोड़ा और लंबा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक आया आपका, preparation of ether by dehydration of ethanol. बच्चों यहां पर क्वेश्चन में टाइटल में ही बहुत सारी चीजें दे दी है आपको कि क्या कैसे है। प्रिपरेशन ऑफ ईथर मतलब ईथर बनाना है, डिहाइड्रेशन करना है, किसका भाई? इथेनॉल का। तो यार जो हिंट, जो क्लू, जो मेन स्टार्टिंग कहां से करे, एंड कैसे करे, रिएक्शन को कैसे लिखे, बहुत सारी चीजें तो आपको क्वेश्चन में ही दी हुई है। तो आपको याद करना है, स्टार्टिंग मुझे इथेनॉल से करना है, डिहाइड्रेशन का प्रोसेस करना है और लास्ट में कुछ भी करके मुझे इथर बनाना है। तो देखो बच्चों ये इथेनॉल जो है इसको अगर आप हीट करते हो, इसका डिहाइड्रेशन प्रोसेस करते हो, तो मेन जो चीज है ना वो टेम्परेचर है बच्चों। कौन सा चीज? टेम्परेचर। अगर टेम्परेचर ज्यादा हुआ फोर फोर थ्री तो आपका एल्कीन मतलब इथिन फॉर्म होता है। टेम्परेचर अगर कम हुआ तो आपका इथर बनता है। समझ में आ रहा है? तो ज्यादा तो इथिन, कम तो आपका क्या बनता है? इथर। अच्छा, इसका सबसे पहले जो मैकेनिज्म है बच्चों, उसका मैकेनिज्म का आप सबसे पहले फर्स्ट पार्ट देखेंगे तो देखिए यहां पर ये सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इथेनॉल से। तो ऑब्वियसली हर जगह पर हमने ऐसा देखा है कि हर जगह पर जो H plus है हमारा, ये ये वाटर मॉलिक्यूल के जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पर उसके साथ कनेक्ट होकर सबसे पहले स्टेप में क्या फॉर्म करता है? प्रोटोनेटेड अल्कोहल। अभी अभी आगे हमने डिहाइड्रेशन का एक प्रोसेस देखा था, उसमें भी सेम पार्ट था। क्यों भाई? मैंने आपको बताया हुआ है कि ये वाला जो पार्ट है बच्चों आपका, ये OH, वो क्या है? पुअर लिविंग ग्रुप, याद है ना? तो भाई पुअर लिविंग को स्ट्रॉन्ग लिविंग बनवा बनाने के लिए क्या करना है? एक रस्सी लेनी है, वहां पर अगर आपको आगे आपको H plus आपको बांधना है और H plus को ऐसे घुमाकर हुक को कहां पर फंसाना है? ऑक्सीजन के गले में। ऑक्सीजन के गले में बराबर फंस गया, फंस गया भाई, खींचो तो OH पूरा निकल जाएगा। तो आपका डिहाइड्रेशन से आपको एल्कीन बनाना है, इथर बनाना है, दोनों में फर्स्ट स्टेप कैसा है? सेम है। तो आपको जो भी डिहाइड्रेशन वाली ये थियरी उसको साथ साथ में ऐसे प्रिपेयर करेंगे तो काफी इजीली प्रिपेयर भी हो जाएगा और एग्जाम में जो भी सारी चीजें मिक्स होने का जो टेंशन है, कंफ्यूजन है, वो भी नहीं होगा, राइट। तो सबसे पहले ये याद कर लिया कि भाई ऐसे करना है। चलिए स्टेप टू में आगे क्या है? अच्छा, स्टेप टू में second molecule of alcohol act as a nucleophilic reagent, मतलब यहां पर हुआ न्यूक्लियोफिलिक अटैक। सबसे पहला वाला बाय एसिड कैटालाइज वाला थियरी याद करो, वहां पर भी सबसे पहले स्टेप था प्रोटोनेशन, सेकंड स्टेप आया था न्यूक्लियोफिलिक अटैक। बीच में जो डिहाइड्रेशन आया था वहां पर क्या आया था? फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन आया था। वो स्टेप्स एक साथ साथ याद करते रहना। चलिए अभी यहां पर जो भी आपका पार्ट फॉर्म है, मैंने बताया था कि ये बॉन्ड यहां से आपकी ब्रेक होती है, ये कर लिया, वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो गया। मैंने बताया था कि एक्चुअली ये OH है, इसको रिमूव करने के लिए हमने हाइड्रोजन वाला एक एंकर एक ऐसा बनाकर उसके गले में फंसाया था और हमने खींचा, मतलब ये H2 वाला पार्ट रिमूव हो गया। तो ये यहां पर से बॉन्ड ब्रेक होती है, तो ऑब्वियसली इस कार्बन पर चार्ज कौन सा आता है बच्चों, प्लस। तो ये CH3 CH2 वाला पार्ट यहां पर ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हुआ, ये हो गया आपका प्रोटोनेटेड ईथर। भाई क्यों इसका नाम प्रोटोनेटेड ईथर, एक्चुअली ये ईथर ही है, पर यहां पर एक चीज एक्स्ट्रा है, क्या है, हाइड्रोजन। और ऑक्सीजन के पास जब भी बेचारा हाइड्रोजन एक्स्ट्रा होता है तो ऑक्सीजन क्या करता है, लात मारे ऑक्सीजन लात। तो यहां पर भी हमें ऑक्सीजन क्या करेगा, लात मारेगा। सिम्बा मूवी का सॉन्ग है, आप लोगों ने सुना होगा, राइट। तो यहां पर बस जो रणवीर सिंह भाई साहब है वो हमारी हेल्प करेंगे, लात मारे ऑक्सीजन लात मारे। तो ऑक्सीजन क्या करेगा, हाइड्रोजन को लात मारे, ऑक्सीजन लात मारे। भाई लात मार दिया तो यार लात मारकर निकाल दिया तो इसको कौन संभालेगा, अपने हो गए उसे वही संभाल लेंगे। अपने मतलब है H प्लस जो है वो पानी के साथ कनेक्ट होकर अगेन H3O plus बनाता है और बन गया आपका ईथर। तो जो तीनों थियरी उसको एक साथ हम याद करें तो सबसे पहली जो थियरी थी हमारी एसिड कैटलाइज्ड वाली, प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल, याद करो, वहां पर फर्स्ट स्टेप में प्रोटोनेशन था। फिर आपका डिहाइड्रेशन जो आप अल्कीन बनाने थे वहां पर भी प्रोटोनेशन, यहां पर भी प्रोटोनेशन। फिर सबसे पहली थियरी थी वहां पर था सेकंड स्टेप में न्यूक्लियोफिलिक अटैक। लास्ट वाली थियरी यहां पर भी न्यूक्लियोफिलिक अटैक ऑफ इथेनॉल, वहां पर H3O plus का। और बीच वाली जो थियरी थी वहां पर था फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन, ये हो गया। इसके बाद थर्ड वाला जो स्टेप है वहां पर क्या था, सबसे पहली थियरी थी डीप्रोटोनेशन, मतलब वहां से H plus को हटाना है, लात मारे वाला, याद आया। तो यहां पर भी लास्ट स्टेप में क्या करता है, लात मारता है, ओके। बीच वाला जो स्टेप था वहां पर भी क्या करता है ऑक्सीजन, वहां पर भी हाइड्रोजन को, मतलब कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव होता है, कार्बन लात मारता है। तो तीनों जगह पर देखो लास्ट स्टेप में हाइड्रोजन को तो क्या पड़ती है, लात ही पड़ती है। तो ये लॉजिकली आपको याद हो जाएगा कि सर ने बताया था कि भाई तीनों थियरी में लास्ट में तो बेचारे हाइड्रोजन को लात ही पड़ती है, सबसे मेन जो है रिएक्शन स्टार्ट वही करवाता है, लेकिन लास्ट में क्या किया, सभी ने हाइड्रोजन को धोखा दे दिया, लात पड़ी हाइड्रोजन को, निकल गया बेचारा रोते रोते चला गया, राइट। तो वैसे इस थियरी को आप याद कर लेंगे। चलिए आगे बढ़े। अच्छा बच्चों, अभी इस चैप्टर का और एक लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थियरी आपका हो गया, preparation of ether by Williamson synthesis. अच्छा, विलियमसन सिंथेसिस आपको याद करना होगा कि भाई विलियमसन सिंथेसिस से आपका ईथर फॉर्म होता है। क्या ईथर? तो अच्छा, ईथर फॉर्म करने के लिए देखो सबसे पहले हम एक रिएक्शन यहां पर दिया हुआ है, काफी सिंपल सा रिएक्शन है भाई, आर एक्स है, तो अगर आर एक्स की बॉन्ड हम ब्रेक करते हैं तो आर के ऊपर चार्ज बच्चों प्लस एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा रहती है तो माइनस ये एक्स और एन है, लैला मजनू है, दुनिया चाहे जो भी कर ले हमको करना प्यार, तो बस वो तो निकल गए प्यार करने, क्योंकि बॉलीवुड में प्यार लोग ज्यादा करते हैं तो प्यार करने के लिए निकल गए। अभी बचा क्या बच्चों, ये आर एंड ओ वाला पार्ट था, इसके साथ ये पार्ट हमारा आर प्लस वाला पार्ट कंबाइन हुआ तो आपका फॉर्म हो गया इथर। यहां पर एक चीज लिखी है, ether contains substituted alkyl group secondary और tertiary may also be prepared by this method. अच्छा फिर आगे देखो, बढ़िया सी चीज अभी आगे आती है। The reaction involves, MCQ part में बहुत जगह पर ये क्वेश्चन आता है कि जो भी विलियमसन सिंथेसिस है बच्चों, ये रहा, वो लेस क्राउडेड, मतलब ये इस तरह का मिथाइल वाला पार्ट या प्राइमरी होना चाहिए। सेकेंडरी टर्सरी में मतलब जो भी आपका ये SN2 reaction है वो डिफिकल्ट होता है। अच्छा तो देखो यहां पर बच्चों ये जो भी है ना पूरा ये इतना बड़ा बल्कि बेस है आपका, और ये आपका CH3Br, तो SN2 याद करो, यहां से एक साइड से Br आपका जो भी लिविंग ग्रुप है वो रिमूव होता है, एक साइड से न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से अटैक करता है। तो भाई ये आपका जो भी पूरा ये है ना ये वाला पार्ट, ये आपका हो गया Nu माइनस, मतलब आपका न्यूक्लियोफाइल, ये है आपका सबस्ट्रेट। तो न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से अटैक करता है, हाँ, न्यूक्लियोफाइल बैक साइड अटैक करता है। रिएक्शन कौन सी है आपकी, ये SN2, तो आपका ये प्रोडक्ट बनेगा CH3 वाला, ये ऑक्सीजन के साथ ये CH3 कंबाइन होकर ये आपका प्रोडक्ट बढ़िया सा बन गया। यहां पर लिखा है better results are obtained in if the alkyl halide is a क्या बच्चों, प्राइमरी। लेकिन in case of secondary and tertiary alkyl halide elimination competes over substitution, मतलब कि ये जो प्रोसेस हुआ वो सब्स्टिट्यूशन का हुआ, Br रिमूव होकर ये पूरा जो न्यूक्लियोफाइल था वो CH3 के साथ बैक साइड से कनेक्ट हो गया। अच्छा, लेकिन अगर इस जगह पर सेकेंडरी और टर्सरी है, मतलब कि ऑब्वियसली SN2 रिएक्शन में सेकेंडरी टर्सरी, सेकेंडरी टर्सरी में क्राउडिंग, जो बल्कीनेस रहती है, स्टीयरिक हिंड्रेंस रहती है, वो ज्यादा रहती है। यस, तो बैक साइड से ये इतना बड़ा पार्ट अगर उसके ऊपर अटैक करने की कोशिश करेगा तो कार्बन तक नहीं पहुंच पाएगा। देखो लिखा, if a tertiary alkyl halide is used, alkene is only reaction product and no ether is formed. मतलब विलियमसन जो रिएक्शन वो SN2 के लिए है, और इस तरह का जो भी प्राइमरी आपका अल्काइल हैलाइड है, इसके लिए है। तो आपको पहले क्या करना है, एक प्राइमरी अल्काइल हैलाइड वाला एक एग्जांपल लिखना है। उसके बाद आपको देखो ये जो है मैंने कंपैरिजन के लिए बताया, ये तो आपका आगे वाला पार्ट सेम है, ये जो आपका है वो प्राइमरी है, लेकिन यहां पर देखो मैंने कैसे चेंज कर दिया। ये देखो आपका ये जो भी पूरा बल्कि वाला पार्ट था वो चला गया बी आर के साथ, ये बल्कि पार्ट, इसके साथ जो छोटा सा पार्ट था सी एच थ्री वो चला गया इस ओ एन ए के साथ। तो अगर ये जो आपका ओ एन ए वाला जो पार्ट है जिसे हम न्यूक्लियोफाइल कहते हैं, तो ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। कैसा है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। मतलब जब ये न्यूक्लियोफाइल इस सेंटर वाले, क्योंकि ये जो कार्बन है आपका वो होगा आपका पार्शियल पॉजिटिव, ये पार्शियल नेगेटिव, तो एक्चुअली ये ये जो भी आपका सेंटर का है ये पार्शियल पॉजिटिव अच्छे से लिख देते हैं। हाँ, अब ये देखो सेंटर का जो भी आपका ये इट इज अ टर्सरी, और आप सबको पता है कि टर्सरी में भाई एस एन टू नहीं होता है, टर्सरी में होता है एस एन वन। और हम सबको पता है कि भाई एस एन वन का जो फर्स्ट स्टेप है वो स्लो स्टेप है, क्योंकि जब तक ये कार्बन बी आर वाला बॉन्ड ब्रेक नहीं हो सक होगा तब तक ये इसके साथ कनेक्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहां पर बैक साइड में क्राउडिंग बल्कीनेस बहुत ही ज्यादा है, राइट। तो यहां पर ये आपका न्यूक्लियोफाइल इतना स्ट्रांग है कि ये वेट एंड वॉच नहीं करेगा, मतलब यार कब कार्बन का बी आर के साथ बॉन्ड ब्रेक हो उसके बाद मैं कनेक्ट हो, नहीं, ये डायरेक्टली अटैक कर देता है। जैसे जैसे कार्बन बी आर बॉन्ड ब्रेक होता जाता है उसके साथ ही ये बैक साइड से अटैक कर देता है, और बैक साइड का ये जो भी आपका सी एच थ्री है वहां से हाइड्रोजन को निकाल कर वो खुद का काम लेकर चला जाता है, वो इस कार्बन के साथ कनेक्ट नहीं होता है। देखो C H three C C H three और एक जो आपका C H one two three C H three थे उसमें से दो C H three as it is है, लेकिन कोई एक सी एच थ्री आपका कन्वर्ट हो चुका है सी एच टू में। तो यहां से एक हाइड्रोजन कहां गया, ये सी एच थ्री ओ वाला जो पार्ट है वो एक हाइड्रोजन, ये देखो इस हाइड्रोजन को उठाकर ले गया, समझ लो हाइड्रोजन को किडनैप करने की यहां पर एक कोशिश साजिश की गई थी, देख रहे हो दया, हाँ बस वैसे ही। तो यहां से जैसे ये आपका न्यूक्लियोफाइल है इस कार्बन के ऊपर अटैक कर कर वहां से हाइड्रोजन को निकाल कर खुद चला गया C H three O H में। अब ये आपका N A B R, simple N A plus B R minus, तो आपका जो भी प्रोडक्ट फॉर्म हुआ बच्चों वो हुआ alkene. When you are taking three degree alkyl halide, अगर आप थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड ले रहे हो तो आपका प्रोडक्ट जो फॉर्म होगा बच्चों वो क्या होगा, अल्कीन, इथर नहीं होगा, चाहे आप विलियमसन सिंथेसिस कर रहे हो फिर भी। ओके, तो आगे थोड़ा इस पार्ट में क्या है, जो भी रिएक्शन था मैंने एज इट इज रिपीट किया, ये थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड है। अभी यहां पर देखो बच्चों, अगर इस तरह का कोई रिएक्टेंट आपका हुआ, मतलब अगर ये आप एरोमेटिक में देखेंगे तो एरोमेटिक में यहां पर NaOH में सबको बॉन्ड ब्रेक करना बच्चों आता है, yes, Na plus OH minus O minus H plus, यहां पर रिमूव होगा H2O, centre में सोडियम फिनॉक्साइड। यहां तक तो सबको आता है, राइट। कॉल्बे स्मिथ में भी यहां तक तो था ही। इसके बाद आगे जो बच्चों आर एक्स मैंने जो लिया है, तो आर एक्स में बॉन्ड ब्रेक करना सबको आता है, आर के ऊपर प्लस आएगा, एक्स के ऊपर माइनस, Na को रिमूव करना है, एक्स सामने है तो यार ये हमारे लैला मजनू है तो वो तो निकल गए, Na X। अभी देखो बेंजीन रिंग के ऊपर ऑक्सीजन के साथ ये आर वाला पार्ट कनेक्ट हो गया, तो आपका ये अल्काइल सॉरी मतलब आपका ये यहां पर क्या बन गया, ईथर बन चुका है, राइट बच्चों। तो विलियमसन सिंथेसिस के बारे में अगर हम रिवाइज कर कर अगर बात करें तो देखो सबसे पहले आपको ये विलियमसन सिंथेसिस में ये पार्ट दिखाना है कि यहां पर आपका इस तरह का एक बेस रहेगा, वो अल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्शन करके आपका ईथर फॉर्म करेगा। लेकिन यहां पर जब आप प्राइमरी ले रहे हो, अल्काइल हैलाइड प्राइमरी ले रहे हो, तभी आपका ईथर फॉर्म हो सकता है इस तरह का। बाकी अगर आप प्राइमरी की जगह पर इस तरह का टर्सरी वाला कोई भी आपने अल्काइल हैलाइड ले लिया, चाहे ये पार्ट भले ही छोटा हो, लेकिन ये आपका टर्सरी है, तो ऑब्वियसली ये बल्कि सॉरी ये स्ट्रॉन्ग बेस है आपका CH3O minus strong nucleophile, तो यार ये इजीली यहां से किसी भी एक कार्बन से हाइड्रोजन निकालकर खुद अल्कोहल में कन्वर्ट हो गया NaBr, और इसको क्या बना दिया, अल्कीन बना दिया। और इस तरह का अगर एरोमेटिक मतलब फिनॉल है, एरोमेटिक ईथर बनाना है तो आप इस मेथड से एरोमेटिक ईथर भी बना सकते हैं, राइट बच्चों। तो बस ये जो भी हमने इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट बढ़िया बढ़िया जो थियरी थी जिसने सभी बच्चों के नाक में दम करके रखा हुआ था, तो यार बढ़िया से टेक्निक के साथ आपको ये सारी चीजें जितना भी हो सके उतने कम टाइम में वन शॉट में सारी चीजें आपको याद करवाने की फुल बॉलीवुड मसाला स्टाइल में कोशिश की है। हाँ, इन सभी की यार डिटेल में अगर हर चीज थियरी को आपको डिटेल में सीखना है तो उसके लिए भी वीडियो अपलोड कर देंगे। बाकी बच्चों को जनरली बहुत सारे चैनल से बहुत जगह से आपको वीडियोस तो मिल जाते हैं, आपके स्कूल कोचिंग के टीचर्स भी पढ़ा देते हैं, लेकिन एग्जाम के वक्त सारी चीजें जो ऑर्गेनिक में मिक्स हो जाता है ना, तो यार ऑर्गेनिक में कुछ भी मिक्स ना हो और बढ़िया से सारी चीजें को कैसे याद किया जाए, फंडामेंटली समझा जाए और कम से कम टाइम में पूरा जो भी चैप्टर है उसको इंपॉर्टेंट जो भी पार्ट है उसको खत्म कैसे किया जाए, बस ये हमारा मेन इस वीडियो का मोटो था। अगर बच्चों आपको यार इस वीडियो से मजा आया, इसको आपको मतलब लगता है कि यार सर ने बढ़िया से एक टेक्निक बनाई थी, आज तक आपने इस मेथड से मुझे लगता है कि कहीं भी आपने नहीं पढ़ा होगा, पूरे इंटरनेट पर देख लीजिए, किसी भी टीचर का वीडियो इस स्टाइल में ऐसा आपको नहीं मिला होगा। तो यार बच्चों बस आपके दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, हमें सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एंड आप इसके बाद कौन सा ऐसा ही चैप्टर चाहते हैं तो वो भी चीजें यहाँ पर कमेंट में लिखिए, तो वो भी उन चैप्टर्स के भी इस तरह के यार कैसे याद किया जाए सारा ऑर्गेनिक, उसके लिए भी वीडियो बना देंगे, राइट बच्चों। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।